तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल है स्टडी ज्ञान पे। तो जैसा कि आपने थंबनेल में बिल्कुल सही देखा कि आज हम आपको बताने वाले हैं University Of Kota यानी कोटा विश्वविद्यालय के, जिसे हम Uok भी कहते हैं, उसके Bsc 1st year के मैथ सब्जेक्ट के आज हम आपको Course pattern के बारे में बताने वाले हैं, साथ में उसके Marks pattern पे और साथ में उसके सिलेबस पे। ये वीडियो हमने स्टूडेंट्स की डिमांड पे बनाई क्योंकि काफ़ी स्टूडेंट्स डिमांड करते कि सर इसके ऊपर एक वीडियो बनाइए, तो आज हम आपके लिए ले आए। आज का जो वीडियो होगा वो Bsc 1st year के मैथ सब्जेक्ट के लिए होगा। इसके बाद हम फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी आपके लिए सेपरेट वीडियो लाने वाले हैं Bsc 1st year के Course pattern, Marks pattern और सिलेबस पे, जिसका लिंक आपको जल्द ही डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रख लीजिएगा, जिससे हम वो वीडियो डालते हैं उसकी नोटिफिकेशन भी आपके साथ पहुंच जाएगी। तो आप ज़रूर इस वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा, ये आपके लिए बहुत ज़्यादा खास होने वाला है और यूज़फुल होने वाला है। आप इसे कहीं भी स्किप मत कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं और आज पूरे पैटर्न को यहाँ पर समझते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम Marks pattern के बारे में बात करते हैं। हमें इससे पहले आपको ये चीज़ बता दी है केवल Uok Bsc 1st year maths के लिए, जिसमें आपके तीन पेपर होते हैं, paper first, paper second and paper third. अब बात करते हैं पेपर फर्स्ट होता है आपके 50 मार्क्स का, पेपर सेकंड होता है आपके 75 मार्क्स का और पेपर थर्ड होता है आपके 75 मार्क्स का। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये तीनों आपकी जो पेपर की मार्किंग कि फर्स्ट पेपर आपके 50, सेकंड आपके 75 और थर्ड आपके 75। अब फर्स्ट पेपर 50 मार्क्स का क्या होता है, उसका ये रीजन होता है। सबसे पहले तो ये तीनों मिला के आपके थ्योरी एग्जाम होता है 200 मार्क्स का, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर प्रैक्टिकल एग्जाम होता है आपके 25 मार्क्स का। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं पेपर फर्स्ट जो आपके 50 मार्क्स का वो इस कारण ही है क्योंकि आपकी इसमें प्रैक्टिकल एग्जाम हो जाता है आपके 25 मार्क्स का। इस प्रकार आपके टोटल मार्क्स कितने होते हैं, 225 मार्क्स के, जो आपके Bsc 1st year maths का मार्किंग होती है। अब बात करते हैं हम यहाँ पर Course pattern पे। इसे आप बिल्कुल ध्यान से समझिएगा। इसमें पेपर फर्स्ट में आपकी दो बुकें चलती है। पहली होती है आपकी एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा यानी अमूर्त बीजगणितीय, और सेकंड होती है आपकी नंबर थ्योरी यानी संख्या सिद्धांत। ये नंबर थ्योरी बुक आपके अभी 2-3 साल पहले ही नई जुड़ी है और ये जो पहले पेपर है आपके ये कुल मिला के 50 मार्क्स का होता है और इसी के अंदर आपके प्रैक्टिकल एग्जाम भी आपके आता है। उसके बाद पेपर सेकंड में आपके दो बुकें चलती हैं। यहाँ पर पहली आती है आपकी डिफरेंशियल कैलकुलस यानी अवकलन गणित और दूसरी बुक होती है आपकी इंटीग्रल कैलकुलस यानी समाकलन गणित। और ये पेपर होता है आपके 75 मार्क्स का, जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया। और ये जो आपका पेपर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है Bsc 1st year में। अब पेपर थर्ड में बात करें तो इसमें आपकी तीन बुकें चलती है, ध्यान रखीजिएगा, जिसमें पहली होती है आपकी Vector Calculus यानी सदिश कलन, दूसरी होती है आपकी 2D geometry यानी 2D ज्यामिति। उसके बाद जो आपकी थर्ड बुक होती है वो बुक होती है आपके 3D geometry यानी 3D ज्यामिति। ये तीनों बुकें मिला के आपके 75 मार्क्स का यानी पेपर थर्ड होता है आपके 75 मार्क्स का।
तो दोस्तों अब बात करते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ पे, वो है आपका सिलेबस। तो आपका BSc first year maths subject का आपका सिलेबस क्या होता है वो अब हम यहाँ पर समझते हैं। सबसे पहले हम ये बताते हैं कि आपको किस प्रकार यहाँ पर Uok की ऑफिशियल वेबसाइट से मैथ्स का सिलेबस डाउनलोड करना है, फिर उसे हम समझ जाते हैं। तो दोस्तों सिलेबस देखने के लिए तो सबसे पहले आपको गूगल पर सर्च करना होगा Uok। Uok यानी University of Kota. जैसे आप उसे सर्च करते हैं आपके सामने यहाँ पर फर्स्ट आपको दिखाई देगा welcome to university of Kota. आपको सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कोटा विश्वविद्यालय की ऑफिशियल वेबसाइट खुल जाती है। यहाँ पर आपको साइड में तीन लाइनें दिखाई दे रही होगी, आपको इस पर क्लिक करना है सिंपली। जैसे हम यहाँ पर नीचे जाते हैं तो आपको यहाँ पर दिखाई देगा स्टूडेंट कॉर्नर, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। फिर जैसे ही हम यहाँ पर नीचे जाते हैं तो आपके सामने यहाँ पर दिखाई देगा सिलेबस, आपको सिंपली बस इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर सिलेबस डाउनलोड करने का ऑफिशियल यहाँ पर पेज खुल जाता है Uok का। चाहे तो आप यहाँ पर गूगल पर डायरेक्ट भी सर्च कर सकते हैं Uok syllabus. उसको क्लिक करने के बाद जैसे आपके सामने जो भी वहाँ पर फर्स्ट आएगा उस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पर ये पेज खुल जाता है। आप दोनों मेथड से यहाँ पर इस पेज पर यहाँ पर पहुँच सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको जिस भी आप फील्ड से वहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पर B S C first year maths में, तो यहाँ पर सिंपली आपको यहाँ पर फर्स्ट पे बीएससी पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर आपको सेकंड पे दिखाई देगा बीएससी मैथ्स एनुअल स्कीम, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने यहाँ पर यहाँ पर डाउनलोड हो जाता है जो आपका फ़र्स्ट ईयर का सिलेबस है। तो जैसे कि आप यहाँ पर अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो जो कि आपके फ़र्स्ट ईयर का सिलेबस डाउनलोड हो चुका है। मैं चीज़ आपको बता दूँ, ये मैं आपको 2021 के सिलेबस के जरिए बता रहा हूँ। हालांकि ये वीडियो मैं
2022 एग्ज़ाम के लिए बना।
लेकिन अभी तक University of kota ने जो 2022 का सिलेबस नहीं डाला है। लेकिन मैं आप सबको बता दूं जो आपका सिलेबस है वो लगभग आपका हर साल वैसा का वैसा ही होता है, केवल अगर उसमें कुछ चेंज हो जाए तो वो मुश्किल बात है। अगर वो हो भी जाता है तो मैं उसके लिए मैं आपके सेपरेट वीडियो बना दूंगा अगर इसमें सिलेबस में कुछ चेंज हो जाता है। लेकिन अभी काफ़ी देर हो चुकी है, वो स्टूडेंट यहाँ पर डिमांड कर रहे हैं, इसलिए मैं आपको यहाँ पर पिछले साल के सिलेबस के जरिए बता रहा हूँ। लेकिन मैं ये चीज़ आपको बता दूँ, ये सिलेबस आपका सेम टू सेम ही रहने वाला है। अगर कुछ चेंज हो भी जाता है तो मैं आपके लिए एक नया वीडियो यहाँ पर बना दूंगा जिसमें सिलेबस के बारे में बात करेंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप इस जो आपने यहाँ पर पीडीएफ डाउनलोड करी इसमें आपके तीनों ईयर के होते हैं, first year, second year, third year, तीनों ईयर के आपके यहाँ पर सिलेबस होते हैं और ये हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो यहाँ पर सबसे फर्स्ट में आप यहाँ पर देख सकते हैं जो आपके B S C first year का है आपका यहाँ पर, जो कि हिंदी में, और अगर हम इंग्लिश में भी बात करें तो ऊपर आपको इंग्लिश में दिख जाएगा और नीचे यहाँ पर हमने आपको हिंदी में तो यहाँ पर दिखाई दिया। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि B S C first year maths का है आपका, इसमें आप पहला पेपर जो आप देख सकते हैं, मैंने अभी आपको बताया था नंबर थ्योरी एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा जो कि आपका पहला पेपर होता है। उसके बाद में हम यहाँ पर दूसरी बुक हमने आपको एडवांस कैलकुलस, जिसमें हमने आपको दो बुकें बताई थी, Differential Calculus और Integral Calculus. उसके बाद में यहाँ पर थर्ड बुक हमने आपको Vector Calculus के बारे में बताई थी और टू डी और 3D ज्योमेट्री मिल के आपके यहाँ पर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बनती है। तो यहाँ पर यहाँ पर देख सकते हैं हमने जो आपको तीनों पेपर बताए।
अब इसके थोड़े एग्जाम pattern के बात कर लेते हैं जो हर बार चलते आ रहा है। अगर हम बात करें अगर इसमें कुछ चेंज होता है तो मैं इसके लिए आपके लिए सेपरेट वीडियो बना दूंगा, लेकिन यहाँ पर काफ़ी स्टूडेंट्स अगर नए आए bsc 1st year में तो उनके लिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ। अगर इसमें कुछ चेंज होता है तो मैं आपके लिए एक नया सेपरेट वीडियो बताऊँगा। ये उस आधार पर बता रहा हूँ जो हमेशा से यहाँ पर आपके चलता आ रहा है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, सबसे पहले मैं आपको पेपर फर्स्ट के बारे में बताता हूँ। तो पेपर फर्स्ट होता है आपके 50 मार्क्स का, जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले भी बताया था। इसमें आपके तीन सेक्शन चलते हैं, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। सेक्शन ए में आपके दस क्वेश्चन आते हैं जिसमें आपको दस के दस करने होते हैं, जो कि आपकी फाइव यूनिटों में से कोई से भी यूनिट में से हर दो दो क्वेश्चन आते हैं। इस प्रकार आपके दस क्वेश्चन आते हैं, इन दस क्वेश्चनों को आपको करना होता है, जो कि आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चंस रहते हैं। और ये कुल मिला के आपके फाइव मार्क्स का, यानी एक क्वेश्चन आपके हाफ मार्क्स का रहता है। उसके बाद हम बात करें सेक्शन बी में, तो सेक्शन बी में आपके दस क्वेश्चन आते हैं, एक यूनिट में से आपके दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इस प्रकार आपके पाँच यूनिट में से दस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको यहाँ पर एक यूनिट के जो दो क्वेश्चन है उनमें से केवल आपको एक क्वेश्चन करना, अटेम्प्ट करना होता है। इस प्रकार आपको पाँच यूनिट में से पाँच क्वेश्चन अटेम्प्ट करने होते हैं। और सिंपली बात करें तो आपको केवल दस क्वेश्चन में से पाँच क्वेश्चन करने होते हैं, लेकिन आपको केवल एक यूनिट में से एक क्वेश्चन अटेम्प्ट करना होता है। I hope आपको इतना समझ में आ गया होगा। और हर क्वेश्चन आपके फाइव मार्क्स का होता है, इस आधार पर आपके ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आपका सेक्शन बी होता है। अब बात करें हम सेक्शन सी में, तो सेक्शन सी में जो आपके चार क्वेश्चन आते हैं, कोई से भी यूनिट के आपके चार क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, जो कि आपके लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन होते हैं। ये आपके इसमें से केवल आपको दो क्वेश्चन ही अटेम्प्ट करने होते हैं और एक क्वेश्चन आपके दस नंबर का होता है। इस प्रकार के आपके दो क्वेश्चन कुल मिला के बीस नंबर का हो जाता है। तो आपने यहाँ पर देखा जो आपके सेक्शन ए और सेक्शन बी और सेक्शन सी टोटल मिला के आपके फिफ्टी मार्क्स का हो जाता है। ये केवल मैं पचास नंबर वाले क्वेश्चन अटेम्प्ट की बात कर रहा हूँ। अब बात करें हम यहाँ पर पेपर सेकंड और पेपर थर्ड जो सेवेंटी फाइव मार्किंग के होते हैं पेपर, उसमें क्या चेंज है तो वो आइए समझते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पेपर सेकंड है वो आपके सेवेंटी फाइव मार्क्स का होता है। अब यहाँ पर थोड़ा सा pattern अलग हो जाता है। ये किस प्रकार अलग होगा, तो यहाँ पर जो आपके सेक्शन ए है उसमें तो आपके दस क्वेश्चन ही आते हैं, जो कि आपको मैंने शुरुआत में भी बताया था। अब ये दस क्वेश्चन में क्या होता है, आपको वही मेथड है, दस के दस करने होते हैं, लेकिन वहाँ पर एक क्वेश्चन हाफ मार्क्स का होता है, लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन वन मार्क्स का होता है। इस आधार पर जो आपका सेक्शन ए है वो आपके टेन मार्क्स का होता है। उसके बाद हम बात करें सेक्शन बी, तो सेक्शन बी में भी आपके दस क्वेश्चन होते हैं, एक यूनिट में से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, उनमें से आपको केवल एक अटेम्प्ट करना होता है। इस आधार पर आपको दस में से फाइव अटेम्प्ट करने होते हैं, लेकिन वहाँ पर एक क्वेश्चन आपके फाइव मार्क्स का होता था, लेकिन यहाँ पर एक क्वेश्चन आपके सेवन मार्क्स का होता है। इस आधार पर आपके जो पाँच क्वेश्चन है आपके थर्टी फाइव मार्क्स के होते हैं यहाँ पर। उसके बाद हम बात करें सेक्शन सी, सेक्शन सी में भी आपके चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से आपको केवल दो ही अटेम्प्ट करने होते हैं और एक क्वेश्चन होता है आपके यहाँ पर फिफ्टीन मार्क्स का। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, वहाँ पर आपके टेन मार्क्स का एक क्वेश्चन होता था, लेकिन यहाँ पर आपके फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन होता है। इस आधार पर आपके दो क्वेश्चन थर्टी मार्क्स के हो जाते हैं और ये तीनों सेक्शन को मिला के आपके सेवेंटी फाइव नंबर का पेपर बनता है, जो कि आपके सेकंड पेपर होता है और थर्ड पेपर होता है। थर्ड पेपर में भी आपकी यही मेथड है, क्योंकि यहाँ पर जो आपका थर्ड पेपर है वो भी आपकी क्या है 75 मार्क्स का होता है। उसके बाद यहाँ पर आपके हिंदी में भी यहाँ पर नीचे सिलेबस आ जाएगा, ऊपर आपको इंग्लिश में सिलेबस दिखाई दिया और यहाँ पर आपको यहाँ पर आपका हिंदी में सिलेबस आपको यहाँ पर आ जाएगा। तो I hope आज का आपको जो वीडियो है वो बिल्कुल अच्छा लगा होगा। यहाँ पर हमने बिल्कुल आपको बारीकी तरीके से एक्सप्लेन किया है। जो हमने यहाँ पर आपको सिलेबस बताया वो पिछले सालों के कुछ के अनुसार है। अगर इसमें कुछ बाई चांस चेंज हो जाता है, जहाँ तक नहीं होने वाला, अगर इसमें हो भी जाता है तो मैं आपके लिए यहाँ पर एक और नया वीडियो सेपरेट बना दूंगा। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा। ये वीडियो अच्छा लगा तो फिर से लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो को बनाने में हमारी काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगी है। इस चैनल स्टडी ज्ञान को भी सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर आपको kota university से रिलेटेड हर इन्फॉर्मेशन
प्रोवाइड करवाई जाती है। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे फिजिक्स और केमिस्ट्री के सिलेबस और course pattern पे। तो वो वीडियो भी आप जरूर देखिएगा, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन यहाँ पर एंड स्क्रीन पे भी आपको जल्दी मिल जाएगा।